revisioneverything में एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए, आज हम पॉलिटी में जो महत्वपूर्ण संविधान संशोधन हुए हैं, जो एग्ज़ाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, आज हम उनको देखेंगे। लेकिन उसके पहले पॉलिटी से ही रिलेटेड दो तीन एक्स्ट्रा पॉइंट हम लोग देख लेते हैं। और वो क्या है, सबसे पहले हम उन प्रधानमंत्रियों को देखते हैं जो राज्यसभा के सदस्य थे। उनमें कौन-कौन से हैं? Indira Gandhi, H D Deve Gowda, I K Gujral और मनमोहन सिंह, ठीक। और इसका ट्रिक क्या है कि इंद्रदेव गुम हो गए, यानी इंद्र से इंदिरा गांधी, देव से देवगौड़ा, गुम से गुजराल और जो गुम में ये माँ है इससे मनमोहन सिंह, ठीक है। फिर उसके बाद है कि पहली लोकसभा के जो अध्यक्ष थे वो गणेश वासुदेव मावलंकर थे। इनको जीवी मावलंकर भी कहीं कहीं लिखा रहता है तो कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक। और जो पहली लोकसभा थी उसके जो उपाध्यक्ष थे या उपसभापति थे वो एम ए आयंगर थे। तो चलिए बढ़ते हैं अपने टॉपिक के तरफ, महत्वपूर्ण संविधान संशोधन। तो सबसे पहला जो संविधान संशोधन है वो हुआ है उन्नीस सौ इक्यावन में। कब? उन्नीस सौ इक्यावन में, ठीक है। और अगर आप लोग ध्यान दें तो उन्नीस सौ पचास में ही तो हमारा संविधान लागू हुआ और उन्नीस सौ इक्यावन में ही हमारा पहला संविधान संशोधन हो गया, है ना। तो इसमें क्या हुआ, इसके अंतर्गत जमींदारी उन्मूलन तथा भूमि सुधार किया गया था, ठीक है, ठीक है। और इसी के अंतर्गत हमारी जो नौवीं अनुसूची है उसको जोड़ा गया था। अगर आप लोग ध्यान दें तो जब हमारा मूल संविधान था, यानी जब हमारा संविधान बना था, तो उस समय केवल आठ अनुसूचियां थी। लेकिन जब पहली प्रथम संविधान संशोधन हुआ उसके बाद नौवीं अनुसूची जोड़ा गया, ठीक है। फिर उसके बाद महत्वपूर्ण है हमारा सातवां संविधान संशोधन। इसमें क्या हुआ कि उन्नीस सौ छप्पन में भाषाई आधार पर राज्यों का गठन किया गया, क्योंकि आप लोगों को पता होना चाहिए कि भाषाई आधार पर राज्यों का गठन नहीं किया जा रहा था। लेकिन आंध्र प्रदेश के जो रामल्लू करके व्यक्ति थे उन्होंने आमरण अनशन किया और छप्पन दिन बाद उनकी मृत्यु हो गई। फिर उसी के बाद से भाषाई आधार पर राज्यों का गठन करना शुरू किया गया और इसीलिए फिर सातवां संविधान संशोधन किया गया ताकि भाषाई आधार पर राज्यों का गठन किया जा सके, ठीक। और इसी के अंतर्गत ये दूसरा पॉइंट है, इसको ध्यान रखिएगा कि इसी संविधान संशोधन के तहत जो राज्यपाल होते हैं, एक राज्यपाल दो या दो से अधिक राज्यों के भी राज्यपाल हो सकते हैं। इससे पहले एक व्यक्ति केवल एक ही राज्य का राज्यपाल हो सकता था, ठीक है।
अब इसके बाद है आठवां संविधान संशोधन। इसमें क्या कहा गया है कि लोकसभा तथा विधानसभा में जो एस सी एस टी की सीटें हैं, उनको 1960 से बढ़ाकर 1970 तक कर दिया गया। इसका क्या मतलब है कि जब हमारा संविधान लागू हुआ तो उस समय एस सी एस टी के लिए लोकसभा और राज्यसभा में सीटें आरक्षित की गई थी, लेकिन 1960 में ही ये समय समाप्त हो रहा था, यानी 1960 तक ही आरक्षित की गई थी। तो जब आठवां संविधान संशोधन करके इसको 10 साल के लिए और बढ़ा दिया गया है, ठीक है, मतलब बढ़ा दिया गया था। इसी तरीके से 10-10 साल करते करते अभी भी ये चल रहा है, ठीक। तो आठवां संविधान संशोधन कब हुआ? 1960 में। अब इसके बाद महत्वपूर्ण है अठारहवां संविधान संशोधन, जो कि उन्नीस सौ में हुआ था। ये शाह आयोग की सिफारिश पर पंजाब के पुनर्गठन के लिए किया गया था, ठीक है। और पंजाब का पुनर्गठन जो हुआ वो भी भाषाई आधार पर ही किया गया। क्या क्या कि जो पंजाबी भाषा बोलने वाले लोग थे उनके लिए पंजाब बन बन गया, ठीक। हिंदी भाषा बोलने वाले लोगों के लिए हरियाणा बन गया। और जो हिमाचल प्रदेश में जो व्यक्ति थे हिमालयी क्षेत्र में, उनके लिए हिमाचल प्रदेश बन गया। और चंडीगढ़ को बना दिया गया केंद्र शासित प्रदेश। ऐसा क्यों? क्योंकि जो हरियाणा और पंजाब थे दोनों उसे अपनी राजधानी बनाना चाहते थे, तो चंडीगढ़ विवादित हो गया, इसीलिए उसको केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया कि भाई आपका भी यहीं पे राजधानी रहेगी, आपकी भी यहीं पे राजधानी रहेगी, लेकिन पूर्णतः इस पर आपका कब्जा नहीं होगा या फिर आपका अधिकार नहीं होगा, बल्कि ये एक केंद्र शासित प्रदेश रहेगा, ठीक। फिर है पैंतीसवां संविधान संशोधन, जो कि कब हुआ था? 1974। इसके तहत जो सिक्किम था इसको सहराज्य बनाया गया था। कहने का क्या मतलब है कि जो, जो सिक्किम था वो पहले भारत का हिस्सा नहीं था। पैंतीसवां संविधान संशोधन 1974 के तहत उसको सहराज्य बनाया गया, यानी कि आप हमारे साथ रहिए, अगर आपको अच्छा लगेगा तो आप बाद में हमारे पूर्ण राज्य बन जाइएगा। तो फिर सिक्किम को सही लगा, तो फिर उसके बाद हुआ छत्तीसवां संविधान संशोधन। कब हुआ? 1975 में। इसके तहत सिक्किम को पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया गया और उसके बाद जो सिक्किम था वो बाईसवां राज्य बन गया, ठीक है। फिर उसके बाद है बयालीसवां संविधान संशोधन। इसको, ये तो बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको ध्यान रखिएगा। बयालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ? 1976 में। और ये जो संविधान संशोधन था ये स्वर्ण सिंह समिति के आधार पर हुआ था, ये स्वर्ण सिंह समिति याद रखिएगा, ठीक है। और इसके तहत तो क्या-क्या चीज़ें हुई थी, तो ये बयालीसवें संविधान संशोधन में कुल उनसठ प्रावधान जोड़े गए, 59, ठीक। और इसको मिनी संविधान कहा जाता है क्योंकि बहुत सारे संशोधन इस टाइम पे हुए थे। उसके अलावा इसी संविधान संशोधन में मूल कर्तव्य जोड़े गए और जो हमारे संविधान का प्रस्तावना है उसमें समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, एकता और अखंडता जो शब्द थे वो इसी संविधान संशोधन के अंतर्गत जोड़ा गया। तो ये बयालीसवां संविधान संशोधन याद रखिएगा।
अब आगे देखते हैं, उसके बाद है चौवालीसवां संविधान संशोधन। देखिए, जो बयालीसवां संविधान संशोधन था उस समय जो प्रधानमंत्री जी थी वो इंदिरा गांधी जी थी, लेकिन जब चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978 में हुआ, इस समय प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई थे। और इसी चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जो संपत्ति का मूल अधिकार था, अगर आप लोगों को पता हो कि जब संविधान बना तो उस समय जो संपत्ति का अधिकार था वो मूल अधिकार था, लेकिन इसको चौवालीसवें संविधान संशोधन से बदल कर इसको कानूनी अधिकार के अंतर्गत रख दिया गया, ठीक। और उसके अलावा जब संविधान बना तो उस समय पर हमारे संविधान में एक शब्द था, आंतरिक अशांति के आधार पर आपात लगाया जा सकता है, लेकिन इसका दुरुपयोग ही दुरुपयोग हुआ। इसी के कारण फिर चौवालीसवें संविधान संशोधन में इसको भी बदल दिया गया, आंतरिक अशांति की जगह पे सशस्त्र विद्रोह डाल दिया गया, यानी सशस्त्र शब्द, सशस्त्र विद्रोह जो है उस शब्द को जोड़ दिया गया, ठीक है। फिर उसके बाद है बावनवा संविधान संशोधन, इसके तहत दल बदल को जोड़ा गया। बावनवा संविधान संशोधन कब हुआ? तो 1985 में। इसमें क्या होता था कि मान लीजिए कि कोई एक नेता है जो एक पार्टी का है, लेकिन जीतने के बाद वो कोई पार्टी ज्वाइन कर लेता था। इसी तरीके से सरकार में अस्थिरता आ जाती थी। पता लगा पार्टी नंबर ए से कोई जीता हुआ है, लेकिन जीतने के बाद वो पार्टी नंबर बी में चला जा रहा है, जिसके कारण अस्थिरता की स्थिति बन जाती थी, है ना। तो फिर उसके बाद 1985 में ये संविधान संशोधन हुआ कि आप जिस पार्टी से जीत के गए हुए हैं, जीतने के बाद भी, यानी कि आपने जिस पार्टी से चुनाव लड़ा हुआ है, जिसका निशान लेके, जीतने के बाद आप उसी पार्टी में रहेंगे, आप अपना दल बदल नहीं कर सकते, ठीक। फिर उसके बाद है इकसठवां संविधान संशोधन, जो कि उन्नीस सौ नवासी में हुआ। इसके तहत जो मताधिकार की आयु 21 वर्ष थी वो 18 वर्ष कर दी गई। कहने का क्या मतलब है कि जब शुरुआत में संविधान बना था तो उस समय मताधिकार की आयु 21 वर्ष थी, लेकिन संविधान संशोधन करके उसको 18 वर्ष कर दिया गया, ठीक है। फिर उसके बाद है पैंसठवां संविधान संशोधन, जो कि 1990 में हुआ। इसके तहत एससी आयोग का गठन किया गया। ये पैंसठ के बाद डायरेक्ट यहाँ पे नवासीवां संविधान संशोधन है, तो इसके लिए कंफ्यूज मत होइएगा, क्योंकि देखिए पैंसठवें संविधान संशोधन 1990 में एससी आयोग और नवासीवें संविधान संशोधन में एसटी आयोग का गठन हुआ था, इसीलिए इन दोनों को साथ में ही रखा गया, ठीक। फिर उसके बाद है उनसठवां संविधान संशोधन, जो कि उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ। इसमें क्या हुआ कि जो दिल्ली पांडिचेरी में विधानसभा का गठन किया गया, यानी पहले यहाँ पे विधानसभा नहीं थी, लेकिन जनसंख्या बढ़ने के कारण यहाँ पे विधानसभा का गठन किया गया। कब? उनहत्तरवें संविधान संशोधन में, ठीक। फिर उसके बाद है सत्तरवां संविधान संशोधन। इसमें क्या हुआ कि दिल्ली और पांडिचेरी को राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में शामिल होने के लिए बोल दिया गया। <clears throat> कहने का क्या मतलब है कि राष्ट्रपति का जो निर्वाचक मंडल होता है, उसमें सभी राज्यों की विधानसभाएँ भाग लेती हैं। दिल्ली और पांडिचेरी में नई नई विधानसभा बनी थी, इसीलिए संविधान संशोधन करके ये भी जोड़ा गया कि भाई अब से दिल्ली और पांडिचेरी भी राष्ट्रपति के निर्वाचन में भाग लेगी, ठीक। उसके बाद है तिहत्तरवां संविधान संशोधन, जो कि उन्नीस सौ बानवे में हुआ। इसमें कि पंचायती राज के गठन की चर्चा की गई और इसी के तहत ग्यारहवीं अनुसूची भी जोड़ी गई। पहले संविधान संशोधन से नौवीं अनुसूची, तिहत्तरवें संविधान संशोधन से बारहवीं अनुसूची और फिर सीधे सीधे चौहत्तरवें अनु संविधान संशोधन से बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई, ठीक है। तो चौहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में क्या था, नगर पालिकाओं के गठन की चर्चा की गई थी। फिर उसके बाद है छियाली छियासीवां संविधान संशोधन, जो कि 2003 में हुआ। इसमें अनुच्छेद 21 ए के तहत जो प्रारंभिक शिक्षा थी उसको मूल अधिकार बना दिया गया था। यानी जो हमारी प्रारंभिक शिक्षा थी, पहले ये नीति निदेशक तत्व में थी, लेकिन नीति निदेशक तत्वों की क्या खासियत होती है कि वो कंपलसरी नहीं है। राज्य चाहे तो दे सकता है, राज्य चाहे तो नहीं दे सकता है, है ना। लेकिन छियासीवें संविधान संशोधन करके उसको मूल अधिकार में रख दिया गया। अब मूल अधिकार में आ गया तो वो कंपलसरी हो गया है सबको देना, है ना। फिर इसके बाद है नवासीवां संविधान संशोधन, जो कि 2003 में हुआ। इसके तहत एसटी आयोग का गठन किया गया, इसके बारे में हमने अभी देखा हुआ है। फिर उसके बाद है सौवां संविधान संशोधन, जो कि 2015 में हुआ। इसके तहत भारत और बांग्लादेश के बीच भूमि हस्तांतरण किया गया। इसमें क्या हुआ था कि भारत के जो कुछ क्षेत्र थे वहाँ पे बांग्लादेश के लोग रहते थे और बांग्लादेश के कुछ क्षेत्र में भारतीय रहते थे। तो इसी भूमि का हस्तांतरण किया गया कि हमारे लोग हमारे यहाँ चले जाएं और आपके लोग आपके यहाँ चले जाएं। तो संवय संविधान संशोधन से बांग्लादेश और भारत की जो भूमि थी उसको हस्तांतरण कर दिया गया। फिर है 101वां संविधान संशोधन, जो कि 2017 में हुआ। इसके तहत जीएसटी यानी गुड्स एंड सर्विस टैक्स को ऐड किया गया। तो इसमें ध्यान रखिएगा कि जो 101वां संविधान संशोधन था, ये 122वां संविधान संशोधन बिल था। कहने का क्या मतलब है कि बिल तो 122वां था, लेकिन संविधान संशोधन 101 था। इसका क्या मतलब हुआ कि देखिए, जो हमारा संसद है, यहाँ पे बहुत सारे संविधान संशोधन के लिए बिल आते हैं, पर ज़रूरी थोड़ी ना है कि सभी पास हो जाएं। जो सही नहीं होते, जिनको सपोर्ट नहीं मिलता, वो सभी कैंसिल भी हो जाते हैं, है ना। तो इसको ध्यान रखिएगा कि 101वां संविधान संशोधन था, लेकिन अगर बिल की बात करें तो 122वां संविधान संशोधन बिल था, ठीक। फिर है 102वां संविधान संशोधन, जो कि 2018 में हुआ। और संविधान संशोधन विधेयक या बिल की बात करें तो ये नंबर का 123वां था। इसके तहत जो राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग था, इसको संवैधानिक दर्जा दे दिया गया। फिर है 103वां संविधान संशोधन, जो कि हुआ 2019 में, और 124वां संविधान संशोधन बिल था, ठीक है।
इसके तहत जो सामान्य वर्ग के आर्थिक रूप से पिछड़े लोग थे, उनको शैक्षिक संस्थानों और नियुक्तियों में 10 परसेंट का आरक्षण दिया गया। कहने का क्या मतलब है कि अगर आप लोग देखते हो कि जो जनरल कैटेगरी के लोग होते हैं, अब उनको एक ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट दिया जाता है, यानी कि जो इकोनॉमिकली बैकवर्ड होते हैं, उनको ये आरक्षण दिया जाता है। तो ये कब जोड़ा गया? 103वां संविधान संशोधन 2019 के तहत। ठीक है? फिर इसके बाद है 104वां संविधान संशोधन और 126वां बिल था संविधान संशोधन के लिए, ठीक? इसके तहत लोकसभा तथा राज्यसभा में एससी एसटी आरक्षण को 2030 तक बढ़ाया गया है, ठीक है? इसके बारे में हमने अभी देखा हुआ था कि 10-10 साल करके इसको बढ़ाते चले जा रहे थे। तो जो लेटेस्ट वाला संविधान संशोधन 104 है वो इसी से संबंधित है कि एससी एसटी आरक्षण को 10 साल के लिए बढ़ा दिए गए, यानी 2020 से 2030 तक कर दिया गया है। इसके अलावा इसी के तहत जो एंग्लो इंडियन थे उनके सीटों का जो आरक्षण किया गया था उसको समाप्त कर दिया गया है। फिर अगला है 105वां संविधान संशोधन जो कि 2021 में हुआ और ये एक सौ बाईसवां संविधान संशोधन, माफ कीजिएगा, ये वाला संविधान संशोधन एक सौ सत्ताईसवां है। यहाँ पे सात लिखना भूला जा चुका है तो उसको थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ कीजिएगा, पीडीएफ में उसको हम सही कर देंगे, ठीक है। तो 105वां संविधान संशोधन जो कि 2021 में हुआ था, ये 127वां विधेयक था, संविधान संशोधन विधेयक, और इसके तहत जो ओबीसी थे उनको सूची बनाने का अधिकार दे दिया गया, यानी रा, जो राज्य थे उनको ओबीसी सूची बनाने का अधिकार दे दिया गया। तो ये थे संविधान के कुछ महत्वपूर्ण संशोधन। तो ये कुछ महत्वपूर्ण संविधान संशोधन थे जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण थे। तो I hope कि आपको ये एग्जाम में हेल्प करेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.